हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, रोज़ की तरह आज हम आपके लिए एक बहुत ही खास और महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं। आज हम आपको कुछ चीज़ों और वस्तुओं के बारे में बताएंगे जिन्हें आपको अपने रिश्तेदारों और परिवार वालों को कभी भी गिफ्ट में या तोहफे में नहीं देना चाहिए। हमारी संस्कृति में सभी शुभ अवसरों और त्योहारों को प्रियजनों को उपहार देने की परंपरा बरसों से चली आ रही है। आज हम आपको पांच ऐसी चीज़ों के बारे में बताएंगे जिनको देने से आपको आर्थिक हानि के साथ साथ मानसिक परेशानी भी हो सकती है। तो दोस्तों, ये वीडियो बड़े ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो उपहार में गणेश जी की प्रतिमा देना अच्छी बात है, लेकिन एक बात का अवश्य ध्यान रखें कि गणेश जी की प्रतिमा के साथ भूलकर भी माता लक्ष्मी की मूर्ति ना दें, यह बहुत ही अशुभ माना जाता है। भारतीय घरों में शुभ अवसरों पर एक दूसरे को सोने चांदी के सिक्के देने का भी चलन है, लेकिन आप ध्यान रखें कि ऐसा सिक्का ही उपहार में दें जिस पर माता लक्ष्मी का चित्र अंकित ना हो। उपहार रिश्तों में मिठास घोलने के लिए दिए जाते हैं, लेकिन अगर आप अपने संबंधियों को उपहार में रुमाल देते हैं तो यह मिठास कड़वाहट में परिवर्तित हो जाती है। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि कभी भी अपने मित्रों और परिवारजनों को तोहफे में रुमाल नहीं देना चाहिए। अपने करीबी मित्रों को उपहार में देने के लिए कभी भी नुकीली या धारदार वस्तुएं नहीं खरीदनी चाहिए। ऐसा करने से रिश्तों में दरार आ सकती है। इसके अलावा अगर आप किसी को कोई विशेष धार्मिक किताब देने के बारे में सोच रहे हैं तो एक बात का ध्यान रख लें कि वह व्यक्ति भी धार्मिक प्रवृत्ति का होना चाहिए। अगर आपके घर में कोई पूजा पाठ करने वाला बंदा या कोई धर्मगुरु से मान्यता रखने वाला होता हो, उन्हीं दोस्तों और परिवारजनों को आप धार्मिक किताबें उपहार में दें, अन्यथा ना दें। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।